हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त विवेक सक्सेना और आप सभी लोग देख रहे हो Technical Vivek चैनल। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं FlashGet Kids App के बारे में। जी हाँ दोस्तों, FlashGet Kids app kya hai, कैसे यूज करते हैं और इस एप्लीकेशन का अकाउंट कैसे बनाते हैं, सब कुछ इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो यदि आप जानना चाहते हो तो यह वीडियो आपके लिए खास है, वीडियो को पूरा देखते रहिए और बिल्कुल सीख जाओगे आप। सबसे पहले इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पर सर्च कर देते हैं, उसके बाद इंस्टॉल पर क्लिक करके इंस्टॉल कर देते हैं एंड इंस्टॉल होने के बाद ओपन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को ओपन कर देते हैं। ओके, अब यहाँ पे ओपन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाता है और दोबारा से गॉट it पर क्लिक कर देते हैं। अब यदि आपका अकाउंट नहीं बना है तो नीचे साइन अप का ऑप्शन आ जाता है, तो आपको साइन अप करना पड़ेगा। अकाउंट बन गया है तो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे साइन इन हो जाइएगा, लेकिन अकाउंट नहीं बना है तो साइन अप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे ईमेल, पासवर्ड और वही पासवर्ड दोबारा, उसके बाद एक अच्छा सा नाम चूज करके साइन अप पर क्लिक कर दीजिए। ओके, अब यहाँ पे चलिए मैं साइन अप पर क्लिक कर देता हूँ। सब कुछ भर के अच्छे से आप पासवर्ड कुछ इस तरीके से भरिएगा, ध्यान दीजिएगा। और ईमेल वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है तो वेरीफाई ईमेल पर क्लिक करोगे तो ओटीपी मिल जाएगा और आप ओटीपी यहाँ पे भर दीजिएगा, क्योंकि वेरीफाई पर नहीं क्लिक करोगे तब भी ओटीपी चला जाता है। और अब देख सकते हो कुछ ऐप का इंटरफेस इस तरीके से देखने को मिल जाता है। अब ये जो कि आपका फ़ोन हो गया, ओके, और जिस फ़ोन से कनेक्ट करना है सेकंड वाला फ़ोन यहाँ पे राइट में है। ओके, अब अकाउंट बन चुका है। अब राइट वाले फ़ोन में क्या करना पड़ेगा कनेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पे जैसे कि आपका ये फ़ोन हो गया, अब जिससे कनेक्ट करना है आपको उस फ़ोन में कुछ करना पड़ेगा। लेकिन इससे पहले आप दोबारा से एप्लीकेशन को ओपन करिए और इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और ओपन करने के बाद यहाँ पे एग्री का ऑप्शन है, एग्री पर क्लिक करते हैं और उसके बाद ये कोड जो है इस वाले फ़ोन में टाइप करना है। अब कहाँ पे टाइप करना है, कैसे टाइप करना है, अभी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आपको क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है और यहाँ पे जो मैं सर्च कर रहा हूँ आपको वही सर्च कर देना है। Okay, flash get kid, okay, और उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। और चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको सेकंड वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये सेकंड वाला ऑप्शन आपको इस पर क्लिक कर देना है। ओके, चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हो डाउनलोड ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आपको डाउनलोड ऐप पर क्लिक कर देना है। ओके, ओपन पे नहीं करना है क्लिक, डाउनलोड पर क्लिक कर देना है और ये कुछ ही देर में कुछ ही देर में आपका एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा। अब एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना, यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये डाउनलोड हो गया है और इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। और इंस्टॉल होने के बाद इसी कोड को इस वाले फ़ोन में हम टाइप करेंगे, इसी ऐप में। ओके, अब देख सकते हो इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ओपन app यहीं से ओपन करना है। ओके, जैसे कि देख सकते हो डाउनलोड और इंस्टॉल दोनों हो चुका है, हमने इंस्टॉल कर रखा है ऑलरेडी। अब यहाँ पे दोबारा अपडेट करने का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि हमने इंस्टॉल कर रखा है। अब आपको यहीं से ओपन करना है। ओके, डायरेक्ट ओपन नहीं करना है, नहीं तो ये ये दिखता ही नहीं, जैसे कि अभी दिख रहा है ये फ़ोन में दिखता नहीं, तो आपको यहीं से ओपन करना है। चलिए मैं ओपन पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे कि देख सकते हो एक ही नाम से दो एप्लीकेशन है। ओके, अब यहाँ पे यही कोड आपको टाइप करना है जिस फ़ोन में कनेक्ट करना है। आपको सेकंड वाला ऑप्शन चूज़ करना है, सॉरी फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ करना है। अब ये कोड आपको यहीं पे टाइप कर देना, two seven five three two zero seven four two. Okay, इस तरीके से मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ और उसके बाद जैसे मैं यहाँ पे टाइप करूँगा कोड, ये फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा इस फ़ोन से। ओके, और देख सकते हो मैंने यहाँ पे टाइप किया, नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं और जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे ये फ़ोन इस फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा। कंफर्म पर क्लिक करते हैं, ईमेल आ जा रहा है। तो जैसा कि देख सकते हो ये फ़ोन इस फ़ोन से कनेक्ट हो चुका है। अब चाहो तो आप कंप्लीट पर क्लिक कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आप जो जो परमिशंस दोगे वही वही चीज़ें इस फ़ोन में, सेकंड वाले फ़ोन में शो होंगी। ओके, तो आप एक एक चीज़ें यहाँ पे देख लो, जैसे कि लोकेशन वाली परमिशंस हो गई, इसको इनेबल कर सकते हो। तो जब इसको इनेबल कर दोगे तो यहाँ पे आपका लोकेशन दिखाएगा सेकंड वाले फ़ोन में। ओके, अलाउ पर ऑल टाइम पर हम क्लिक कर देते हैं। तो अब क्या है, सेकंड वाले फ़ोन में यहाँ पे आपकी वो सारी डिटेल दिखाएगी जो जो आप यहाँ पे परमिट दिए रहोगे। ओके, अब जैसा कि देख सकते हो कंप्लीट पर हम क्लिक करते हैं या स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, स्किप कर देते हैं। ओके, अब जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे लोडिंग ले रहा और शो होने लगा। अब आप चाहो तो गैलरी ओपन कर सकते हो, लाइव लोकेशन देखना चाहते हो लोकेशन देख सकते हो, और ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे देख सकते हो मिल जाते हैं। तो आप यहाँ पे इस फ़ोन को मैनेज कर सकते हो, यूज कर सकते हो। ओके, मैनेज नहीं कर सकते, यूज कर सकते हो, देख सकते हो क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। और सेकंड वाले फ़ोन में दोबारा से ऐप अगर ओपन करते हो तो आपको परमिशन देने का ऑप्शन आ जाता है, दोबारा से आप वो परमिशन दे सकते हो जो परमिशन आपने इनेबल नहीं किया है, यहाँ पे डिसेबल भी कर सकते हो। ओके, तो कुछ इसी तरीके से इस एप्लीकेशन को यूज करना है और एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन को कनेक्ट करना है और उसकी सारी चीज़ें देखनी है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। और आपका जो भी डाउट हो या सवाल हो तो कमेंट करिए, मैं जवाब दे दूंगा। और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है दोस्तों। तो मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.